आज तक रेडियो, सुनता है सारा जहां यह है नामी गिरामी अमेरिका के राष्ट्रुपती पद की उम्मीदवारी ठोकी और फिर नशे और तमाम गेर कानूनी घलत कामों के सहारे खुद को और अपने बने बनाए नाम और शोहरत को बरबाद भी कर लिया आज नामी गिरामी में मैं अमन गुप तक सुनाओंगा कहानी टेक टाइकून जॉन मैकेफी की जॉन मैकेफी की कहानी किसी हॉलिवड मूवी के प्लॉट की तरह है इसमें खुब सारा पैसा, ड्रक्स, बंदूखें, लड़कियां केरबिन सी के पास अलिशान मकान और उसमें आयाशों माली जिन्दगी सब शामिल है इंग्लेंड के स्कॉटलेंड में 18 सितंबर 1945 को जॉन मैकेफी पैदा हुए छोटे में ही उनके माता पिता उन्हें लेकर अमेरिका के वर्जीनिया शहर में शिफ्ट हो गए जॉन के पिता पेशे से जलात थे, बहुत ज़्यादा शराब पिया करते थे और एक रोज उनके पिता ने गोली मार कर खुट की जान ले ली उस वक्त जॉन की उम्र महज 15 साल थी पढ़ाई लेखाई चलती रही, ग्रेजूइशन किया मैथमेटिक्स से पढ़ाई के साथ साथ शराब की लट उन्हें भी लग गई लेकिन पढ़ाई का खर्च तो था नहीं, पीने का कहाँ से निकलता है इसलिए लोगों को फरजी स्कीम बता कर लूटने लगे फिर पिएचडी करने पहुँचे, लेकिन यहाँ जूनियर छात्रा के साथ यौन संबंद बनाते हुए पकड़ लिए गए और फिर पिएचडी पर रोक लगा दी गई इसके बाद छोटी मोटी नौकरी पकड़ ली और किसी तरह गुजरबसर होने लेगी 90 के दशक के बीच में मैकेफी ने पाव वाव नाम से एक कंपनी बनाई जो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम्स के लिए इंस्टेंट मैसेंजिंग और चैट प्रोग्राम्स बनाती थी बाद में उन्होंने साइबर सेक्योरिटी के लिए फायरबॉल बनाने वाली जोन अलार्म कंपनी में निवेश किया और कंपनी के बोर्ड आफ डायरेक्टर्स में शामिल हो गए अब तक मेकेफी साइबर सेक्योरिटी इंडस्ट्री के बड़े नामों में शुमार हो चुके थे इसके बाद साल आया 1987 जब उन्होंने कैलिफोर्निया के सांता क्लारा में मेकेफी एसोसीेट्स कंपनी की निव डाली और बनाया मेकेफी एंटिवाइरस ये वो दौर था जब पर्सनल कंप्यूटर्स और इंटरनेट का चलन बढ़ रहा था ऐसे में इंटरनेट सर्फिंग के दौरान वाइरस का खातरा भी बढ़ रहा था लेकिन 90 फीजदी लोग उस वक्त जानते ही नहीं थे कि ये वाइरस होता क्या है फिर एक घटना हुई जिससे जॉन को एंटिवाइरस बनाने का खयाल आया इसका नाम उन्होंने अपने ही नाम पर रखा मैकेफी क्या थी वो घटना आप आज तक डॉटन में टेक जर्नलिस्ट और साइबर सिक्यूरिटी के एक्सपर्ट मुन्जर एहमत से सुनिए तो पाकिस्तान के लाहॉर में बासित फारू कलवी और अमजद फारू कलवी नाम के दो भाई थे दोनों की एक कंप्यूटर स्टोर थी उन्होंने उसी स्टोर में काम करते करते हार्ट मॉनिटरिंग से जुड़ा एक प्रोग्राम बनाया था और ये प्रोग्राम जो हार्ट मॉनिटरिंग का था ये सॉफ्टर मेडिकल इंडस्ट्री के लिए एक बड़ी बात थी अब लोगों ने इसे हाथों हाथ लेना शुरू कर दिया कि ये तो नई चीज़ है लेकिन प्रैवेसी का इनों ने ध्यान नहीं रखा था जो की ये गलती बहुत लोग करते हैं और यहीं उनके साथ धोका हो गया कुछ लोगों ने उनसे सॉफ्टर खरीदा और फिर सॉफ्टर की पारेसी होने लगी इसके बाद जब उन्हें पता चला कि तो उन्होंने कोड करके एक वाइरस बनाया जिसे नाम दिया गया ब्रेन अब जो भी सॉफ्टर का पारेटिड वर्जन अपने कंप्यूटर में डालता था तो साथ में वाइरस भी कंप्यूटर में चला जाता था ताकि लोग पारेटिड यूज ना करें और इसमें एक मैसेज फ्लेश होता था सॉफ्टर के साथ जो आप इंस्टॉल करने के बाद एक मैसेज फ्लेश होता था जिसमें वाइरस को लेकर के वार्निंग दी जाती थी और उस कंपनी का नाम, पता, फोन नंबर होता था ताकि वो उनसे कांटेक्ट करें औरिजिनल सॉफ्टर उनसे खरीदें और कंप्यूटर को वाइरस फ्री करवाएं तो मुद्दा ये था कि अब कोई भी अगर पारेटिड खरीदेगा तो उसे एड़ एंड अफ दे डे उनने उनके पास ही जाना होगा जहां ओरिजिनल सॉफ्टर बनता है अब उस वक्त का ये जो वाइरस था उनका काफी लोगों के कंप्यूटर पहुँच गया दुनिया बर में कई जगे ये पहुँच चुका था क्योंकि ये सर्क्यूलेट होता रहता है अब इसे ये भी बताया जाने लगा कि ये दुनिया का पहला कंप्यूटर वाइरस अटेक था बट ऐसा नहीं है थोड़ा सा एक्जाजरेशन है अब यही कहानी एक दिन एक मैगजीन में छपी और उसे जॉन मेकेफ़ी ने पढ़ी और उन्होंने इसे लेकर के एक एंटिवाइरस बना दिया जिसका नाम अपने नाम अपने लास्ट नेम पर रखा उसका मेकेफ़ी एंटिवाइरस उसके बाद ये काफी पॉपुलर हुआ अब ये किसी भी सॉफ्टर या प्रोग्राम को इंस्टॉल करने से पहले ही उसमें वाइरस की चितावनी दे देता था ताकि लोगों को पता चल जाए कि जो इंस्टॉल किया है वो फ्लॉड है और तब से ही जॉन मेकेफ़ी की जिंदगी ने एक नया मोल ले लिया तो पहले पहल तो उन्होंने ये एंटी वाइरस लोगों को फ्री में देना शुरू किया लेकिन धीरे धीरे इसका सब्सक्रिप्शन दिया जाने लगा 8090 के उस दशक में दरजनों फॉर्चून हंड्रेट कमपनिया उनका ही एंटी वाइरस इस्तेमाल किया करती थी इसी के साथ मेकेफ़ी की कमाई आस्मान चूने लगी फिर 1992 में एक और वाइरस चर्चा में आया माइकल एंजेलो मेकेफ़ी ने इसे लेकर तमाम दावे किये कि ये बेहत खतरनाक है दुनिया भर के लाखों कम्प्यूटर्स इससे बरबाद हो जाएंगे अब चुकि मेकेफ़ी एंटी वाइरस की दुनिया के दिगज बन चुके थे और उनकी आवाज सबसे प्रमानिक थी सो मीडिया ने माइकल एंजिलो से जुड़े उनके दावों को खुब तूल दिया बाद में जब इस वाइरस ने हिट किया तो अतना नुकसान नहीं हुआ जितना की मेकेफ़ी ने बताया था ये एक महज बिजनिस टेक्ट ही कहा जाएगा क्योंकि उनके दावों के बाद मेकेफ़ी एंटी वाइरस की खरीद 50 गुना तक बढ़ गई थी फिर साल 1992 में मेकेफ़ी एसोसीड्स एक पबलिक कमपनी बन गई और जॉन के पास 600 करोड के स्टॉक्स आ गए दो साल बाद जॉन ने 1994 में इस कमपनी से स्टीफा दे दिया और बाद में 2011 में इंटेल ने इस सॉफ्ट्वियर कमपनी को खरीद लिया मेकेफ़ी एसोसीड्स छोड़ने के बाद जॉन टेक बिजनिस से जुड़े रहे उन्होंने NASA, Xerox और Lockheed Martin जैसी कई कमपनीों के लिए काम किया कई Firewall और Windows वगहरे के लिए Instant Messages, Chatbot बनाने वाली कमपनीों में निवेश किया नई-नई Startup कमपनीों को मश्विरा देने लगे और Colleges वगहरे के Events में Speaker के तोर पर जाने लगे साथ ही Cyber Security को लेकर जौन अकसर सवाल उठाते रहते थे Russia Today को दिये एक इंटर्व्यू में उन्होंने कहा था कि Google ने भले ही लोगों के लिए दुनिया खोल कर रख दी हो लेकिन इसने लोगों की प्राइवेसी के साथ खिलवार किया है तंबाकू कंपनियों ने 40 और 50 और 60 के दशक में लीसरचर्स को लाखों डॉलर दिये और सिर्फ इसलिए ये पैसा दिया गया ताकि ये सुनिश्चित किया जाए कि लोग ये कहें कि तंबाकू नुकसान दायक नहीं है और अगर गूगल का उधारन ले तो अगर आप गूगल पर भरोसा रखते हैं कि वो आपके लिए नुकसान दायक नहीं है तो आपको मानना होगा कि ये पूरी तरह से आपकी प्राइवेसी और मानवी मर्यादा को नुकसान नहीं पहुँचाएगा और मुझे गलत मत समझी है मैं गूगल को एक पॉइंट पर पसंद भी करता हूँ कि इसने दुनिया के सामने समझ बूज से परे सूचनाओं का दायरा बढ़ा दिया और हमारी जिंदगी को समरिद बनाया लेकिन गूगल कॉर्पोरेट मान सकता से काम कर रहा है और पैसा कमाने के लिए उसने सब कुछ दाओं पर लगा दिया किसी तरह सब ठीक ही चल रहा था लेकिन फिर 2009 में आई वैश्रिक मंदी ने उन्हें करारा जटका दिया 100 मिलियन डॉलर की उनकी नेट वर्थ 4 मिलियन डॉलर पर आ गई उन्हें अपनी प्रॉपर्टी और कई बेश कीमती चीज़ें बेचनी पड़ दी कई लोगों ने जॉन पर मुकदमा भी ठोक दिया अब जॉन ने सोचा कि देश शोड़कर भाग जाने में ही भलाई है उसने अमेरिका की अपनी लगभग सारी जायदाद बेच दी इस बीच उसकी मुलाकात जैनिस डायसन से हुई जो एक कॉल गर्ल थी और उसी के साथ जॉन ने शादी कर ली उस वक्त जॉन 68 खे थे और डैनिस की अमर थी 34 जॉन की तीसरी सादी थी इससे पहले उसने एक शादी कॉलेज स्टुडेंट से उस वक्त की थी जब वो पिएचडी कर रहे थे लेकिन उस महिला ने साल 1980 में मेकफी को उनकी नशे की बुरी आदतों की वजह से छोड़ो दिया था फिर साल 2000 में उन्होंने जूडी नाम की एक महिला से शादी की लेकिन वो भी रिष्टा नहीं चल पाया और तलाख हो गया खैर यहीं बलीज में साल 2012 में उसने कोरम X नाम की एक कमपनी बनाई बताये गया कि यह कमपनी हर्बल बेजड एंटी बायोटेक्स बनाती है लेकिन इसी साल पुलिस की रेड इस कमपनी पर पढ़ गई क्योंकि पता चला था कि हर्बल बेजड एंटी बायोटेक्स की आड में जॉन की कमपनी ड्रक्स बना रही है जाच होई तो उनकी रिसर्च पर रोक लगा दी गई हलाकि जॉन को गरफतार नहीं किया गया फिर जॉन पर ये भी आरोप लगे कि वो अपनी प्राइवेट आर्मी बना रहा है ताकि बड़े इस तरपर ड्रक्स का कारोबार कर सके जॉन मैकेफी की जिन्दगी पर एक डॉक्यूमेंटरी भी बनाई गई नाम है गरिंजो दा डेंजरस लाइफ आफ जॉन मैकेफी इस डॉक्यूमेंटरी में जॉन मैकेफी से जुड़े कई सियाह राज खुले गए है 2016 में ये फिल्म टोरंटो फिल्म फेस्टिवल में रिलीज की गई थी हलाकि इसे मैकेफी ने फिक्शन बताया था 2012 में ही जॉन जब बलीज में थे उन्हें उनके पडूसी ग्रेक फॉल की हत्या के मामले में पुलिस ने गरफतार कर लिया कुछ दिन के लिए उन्हें जेल भेज दिया गया इस मामले में पूछ ताच भी हुई लेकिन पुलिस के हाथ कुछ ऐसा लगा नहीं कि उन्हें लंबे समय तक जेल में रखा जाए हाँ लेकिन उनके घर की तलाशी के दौरान दो लाइसेंसी पिस्टॉल ज़रूर मिली थी जेल से छुटते ही जॉन को लगा कि अब बलीज में भी रुकना मुनासिब नहीं है लेकिन गयर कानूनी तरीके से गौाटेमाला में घुसने की वजह से उन्हें पकड़ लिया गया और वापस अमेरिका भेज दिया गया यहाँ 2015 में जॉन मेकिफी ने अपनी पार्टी बनाई साइबर पार्टी और कहा कि वो अमेरिका में राष्ट्रपती चुनाओ लड़ेंगे हाला कि बाद में वे लिबर्टेरियन पार्टी से जुड़ गए और 2016 में प्रिस्डेंट इलेक्शन के लिए उन्होंने दावेदारी ठोग दी लेकिन उम्मीदवारी न्यू मेक्सिको के पूर्व गवर्नर ने जीत ली बाद में डॉनल्ड ट्रम्प राष्टपती बने हाला कि जॉन जानते थे कि वो जीतेंगे नहीं एक विदेशी मीडिया चैनल न्यूजी से बाचीत में उन्होंने बात कही थी अमेरिका में आकर भी जॉन ने गेर कानूनी काम करने जारी रखे जैसे शराब पी कर गाड़ी चलाना, अवैध हतियार रखना साथी साथ क्रिप्टो करंसी से जुड़े फ्रॉट्स में भी वो शामिल रहे जान बूचकर 2014 से 2018 के बीच उन्होंने टेक्स भी नहीं दिया 2019 में एक मर्डर केस में फ्लोरीडा की कोर्ट ने उन्हें जुर्माना भरने के लिए कहा लेकिन उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया इसी बीच देश छोड़कर एक बार फिर वो भाग निकला कई महीनों तक अमेरिकी एथॉर्टी से भागता रहा लेकिन एक रोज 3 अक्टूबर 2020 को बारसिलोना एरपोर्ट पर उसे धर लिया गया वो इस्तामबुल जा रहा था स्पेन की पुलिस ने उसे ग्रफतार करके जेल में डाल दिया और तब से ही उसके अमेरिका के प्रत्यरपण की कारवाई चल रही थी जॉन नहीं चाहता था कि उसे अमेरिका भेजा जाए लेकिन 23 जून 2021 को उसका प्रत्यरपण मनजूर कर दिया गया लेकिन इससे पहले कि उसे अमेरिका भेजा जाता उसकी मौत की खबर आ गई फैसले के कुछी घंटे बाद उसने अपनी जेल की कोठरी में फांसी के फंदे पर लटक कर आत्मात्या कर लिए लेकिन उसकी मौत कई सवाल छोड़ गई कि जेल की सुरक्षा के बीच ऐसा हुआ कैसे जॉन ने 15 अक्टूबर 2020 को ही ट्वीट करके कहा था कि यहां जेल में उसके दोस्त है, खाना भी अच्छा है, सब अच्छा है लेकिन अगर मैं अपने आपको फांसी लगा लूँ तो इसमें मेरा दोश नहीं होगा हलाकि 10 जून 2021 को उसने जेल में पसरे दुख और यहां के बेवहार को लेकर भी खेज जिताया था और 23 जून की रात उसकी 75 साल की उमर में मौत हो गई नामी गिरामी की आज की पेशकश में इतना ही अगली बार किसी और शखसियत का सफर नामा लेकर हज़र होंगे अगर आप कोई सलहाय सुझाओ या शिकायत करना चाहते हैं तो radio at आज तक डॉट कॉम पर हमें आपके इमेल का इंतिजार है नामी गिरामी के एपिसोड आपको तमाम audio टीटी प्लेटफॉर्म जैसे स्पॉटिफाइ, गूगल पॉडकास्ट, एपल पॉडकास्ट, पॉडचेजर, गाना इन सभी जगों पर मिल जाएंगे जाकर वहां सब्सक्राइब कर लीजे ताकि आपसे कोई अपडेट छूटने ना पाए मेरा नाम अमन गुपता है इस प्रोग्राम के लिए साउंड मिक्सिंग की अमरित रेगी ने अब आपसे एजासत चाहूँगा नमस्कार आप कैसे बचाएं ये वैंक वजार की ये टेड़ी मेड़ी बातें गले तो उतरती नहीं है अरे तो महाराज उनसे मिलिए ना अपने मनी मैनेजर से आपके बटुए से जुड़ी हर शलाह एकदम मुफ्ट शारी सुनिए पाइशे से टुड़ा है कोई भिश्चक आश्क बे जिजक मनी मैनेजर पात बचत की हर शनिवार आज तक रेडियो पर आन मनाओ कत्ता यादा रखना